मैं एक छोटा सा उदाहरण देता हूं आपको, और इस उदाहरण को एक छोटा सा उदाहरण है और इसको पूरे देश को देखना चाहिए, समझना चाहिए कि देश में हम कह रहे हैं ना कि वायुसेना ने आवेदन निकाले साढ़े तीन हजार पदों के लिए, साढ़े तीन हजार पदों के लिए साढ़े तीन लाख आवेदन आए।
जी।
हम इसे कह सकते हैं कि पीठ थपथपाने के लिए कि बहुत अच्छा है। देखा, हम तो पहले ही कह रहे थे कि अग्निवीर हिट होगा, मैं भी बोल रहा हूं अग्निवीर हिट होगा, हंड्रेड टेन परसेंट हिट होगा, आप लोग लिख लीजिएगा। अब इसका एक उदाहरण देता हूं मैं आपको और पूरे देश को देखना चाहिए। अब इन खबरों को याद कीजिएगा। मैं एक छोटा सा उदाहरण दे रहा हूं। हरियाणा के पानीपत का एक किस्सा है। तेरह चपरासी के पदों के लिए चौदह हजार आठ सौ इकहत्तर आवेदन आए। अलग अलग न्यूज चैनल्स पर आपने ये खबरें देखी होंगी और उन्हीं की सुर्खियां मैं आपको दिखा रहा हूं। और इसमें न्यूनतम योग्यता आपकी आठवीं पास होनी चाहिए थी। अब इसके बाद आंकड़े को ध्यान से समझिएगा। और इसमें एक सौ चौसठ ऐसे युवा थे जिनके पास M A M com की डिग्री थी।
जो P H D.
बी ए वाले एक हजार चौरासी अभ्यर्थी थे, उनतीस बीटेक इंजीनियर थे। चपरासी के पद के लिए आवेदन आए थे, चपरासी के पद के लिए बी ए और एमकॉम वालों के।
जी जी देख रहा हूँ, बिल्कुल देख रहा हूँ
ये हरियाणा के पानीपत वाला किस्सा आपने सुना होगा, जो आप कह रहे हैं ना कि अग्निवीर में इतने युवाओं ने आवेदन दे दिया, ये तो सिर्फ चपरासी की मैं बात कर रहा हूं साहब।
बिल्कुल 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 सुना है
तेरह चपरासी के पदों के लिए चौदह हजार आठ सौ इकहत्तर आवेदन आ जाते हैं।
ना, बिल्कुल आपका जो दिखाया आपने बिल्कुल सही दिखाया है और ये बिल्कुल सुर्खियों में भी रहा। सवाल सबसे बड़ी चीज का ये है कि रोजगार के लिए आवेदन आ रहे हैं और काम ऐसा नहीं है राज्य सरकारों में या आवेदन आया चल नहीं रहा। आपने तो शायद बताया कि एक तो एक नौकरी निकली थी फोर्थ क्लास की किसी राज्य में, मुझे याद नहीं है रहा था।
ना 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 मैं बता देता हूं सर, मैं बता देता हूं। उनतीस मई का ये किस्सा है। जूनागढ़ में गुजरात के महानगर पालिका संचालित आंगनबाड़ी में उनतालीस वैकेंसी निकली। कितनी? उनतालीस वैकेंसी। उसके लिए आवेदन मांगे गए। न्यूनतम योग्यता थी दसवीं पास, दसवीं पास। और इस उनतालीस पदों के लिए नौ सौ पचास महिलाओं ने आवेदन किया। आप कहेंगे नौ सौ पचास तो ठीक है भाई, जब इतनी बेरोजगारी है तो नौ सौ पचास तो आवेदन आना कौन सी हैरानी की बात है। लेकिन कौशिक जी, निगम जी, इसमें से अस्सी फीसदी के पास ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री थी, अस्सी फीसदी के पास, यानी कि सात सौ पचास महिलाएं ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट थी।
जब आदमी को रोजगार चाहिए होता है तो वो ये नहीं देखता है पोस्ट ग्रेजुएट हूँ या क्या हूँ। जिस गरीब के बच्चे को नौकरी चाहिए वो आवेदन करेगा, जिसे नौकरी करनी है वो ये नौकरी नहीं देख रहा कि वो कौन सी नौकरी है, उसको नौकरी के लिए आवेदन करना, नौकरी में आना है।
रोजगार का सम्मान करता हूं, लेकिन बीटेक और एमकॉम किए हुए जी आप इसे जायज मानते हैं?
नहीं चावला जी,
नहीं, मैं जायज तो नहीं मानता इसको, मगर मैं थोड़ा सा आपने जो बता रहा हूं मैं कि या सरकार को अभी सात आठ साल हो रहे हैं, क्या सात आठ साल में ही बेरोजगारी बढ़ी है? साल का बच्चा अगर हमारे हमारे सरकार बनने के बाद पैदा हुआ है और वो बीटेक और एमटेक करके अगर वो नौकरी मांग रहा है तो ये भी थोड़ा चिंता का विषय समझनी चाहिए इन चीजों को भी।
साल में आप ये कह रहे हैं कि हमारी सरकार में ही बेरोजगारी बढ़ी, तो वो दो करोड़ रोजगार का तो मैं जिक्र कर ही नहीं रहा सर इस हिसाब से सोलह करोड़ का है ना, या उसका भी करूं?
तो थोड़ा सा मैं हाँ जी नहीं देखिए साहब, हमारे नहीं, नहीं मैं ये कैसे कह दूं, देखिए बेरोजगारी बहुत सारी कंपनियां चली गई, बहुत सारे बंद हो गए, पूरा नोएडा हब हुआ करता था, बंद हो गया। मैं
सी एम आई ई का आंकड़ा हम सीरियसली ले या ना ले,
नहीं नहीं बिल्कुल लीजिए, अगर कोई चीज आई है आंकड़ा बिल्कुल ले लीजिए।
तो उसी आंकड़े के मुताबिक उसी आंकड़े के मुताबिक एक करोड़ तीस लाख रोजगार के अवसर कम हो गए, एक करोड़ रोजगार हमेशा के लिए खत्म हो गए।
और देखिए अगर सरकार
क्या यह चिंता की बात देश के लिए है या फिर नहीं?
जब सरकार राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी की थी उस समय जो छह परसेंट जो बेरोजगारी थी आज वो बत्तीस परसेंट के ऊपर चली गई।
बेरोजगारी हम हम राज्यों में बांट के इसको ना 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 राज्यों में बांटकर युवाओं के साथ अन्याय नहीं करते हम।
छत्तीसगढ़ में भी यही है ना जी। मैं नहीं नहीं sir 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 Rajasthan sir Raj
ना ना मेरी Pradeep Pradeep ji Pradeep ji Pradeep ji जब जून दो हज़ार बाईस के भारत के लेबर से जुड़े हुए आंकड़े जो सामने आए उसमें तेरह मिलियन लोगों ने नौकरी खो दी। इस बार मई में रोजगार का आंकड़ा आया चार सौ चार मिलियन से घटकर तीन सौ नब्बे मिलियन हो गया। देश में जब लॉकडाउन भी नहीं लगा है उस दौरान रोजगार का ये रोजगार की जो सबसे बड़ी गिरावट दर्ज की जा रही है, और हम लगे हुए हिंदू मुसलमान पर।
आप आंकड़ा इतना जो बड़ा बता रहे हैं ये बड़ा चिंता का विषय है और बहुत सोच लायक है। मैं खुद बड़ा हैरान हूं आपकी बात सुन के।
उत्तर प्रदेश का जिक्र किया आपने, मैं आपको बयान सुनाना चाहूंगा और मैं अपने सहयोगी से चाहूंगा जरा एक बयान है उसको प्ले करेंगे, सुनिएगा और फिर मैं बताऊंगा ये कौन है और ये क्या मांग कर रहे हैं और कब से मांग कर रहे हैं। प्लीज प्ले करिएगा।
पिछले एक साल के संघर्ष और मेहनत का नतीजा ये है कि हम अभी भी धरने पे बैठे हुए हैं इको गार्डन में। पाँच जनवरी को हमारी लिस्ट आई थी और लिस्ट को आए पांच महीने होने वाले हैं, लेकिन अगर हमें कुछ नहीं मिला है तो न्याय नहीं मिल रहा है।
प्रदीप जी, जानते हैं कौन है युवा जिनसे चुनाव से पहले आपने वादा किया था? आज वो कह रहे हैं शिक्षक भर्ती को लेकर संघर्ष की भी एक सीमा होती है साहब, यही मांग कर रहे हैं, और आप कह रहे हैं हमने लोगों को पकड़ पकड़ के रोजगार दिया।
जी जी बताइए।
सुना प्रदीप जी आपने?
आप जो बता रहे हैं शिक्षक भर्ती की, बता देता हूँ। जी जी मैं बताता हूँ आपको। मैं अगर शिक्षा भर्ती बेसिक शिक्षा जो बच, छोटे बच्चों की जो शिक्षा अगर अभी दिखे है तो उसमें अभी छब्बीस हजार से ऊपर भर्ती की गई है। मैं थोड़ा सा मैं आंकड़ा बता देता हूँ आपको।
तो ये कौन लोग हैं जो नौकरी के लिए संघर्ष कर रहे हैं एक साल से?
मैं अभी जो है जो हाई जो हाई हाँ सर मैं सर मैं आ रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ सर। ये ये बताता हूँ जो ये बैठे हैं मैं इनके बारे में बताता हूँ आपको। मैं सरकार के टाइम में याद से नहीं है, ये मांग पुरानी है और भी रही है सभी सरकारों में भी। इस इनके ऊपर जो अब जो शिक्षकों की भर्ती होनी है उनके कई बार निकले और कैंसिल हो गए। अब इनका ऑनलाइन जल्दी निकलने वाला है, मैं बता रहा हूँ आपके माध्यम से, ये बहुत जल्दी होने वाला है।
सर चयन प्रक्रिया चयन प्रक्रिया में अगर कोई धांधली हुई, अगर चयन प्रक्रिया में कोई भर्ती हुई, उसे सुधार कर जो योग्य अभ्यर्थी है उनको नौकरी देने में देर क्यों कर रहे हैं आप?
हमने बेसिक शिक्षा के लिए बहुत
इन्हीं से तो वोट मांगा आपने, इन्हीं से वोट मांगा था ना।
सर हमने जिनसे वादा करा है उनसे पूरे वादे करेंगे। जी जी जिन जी कहते बिल्कुल बिल्कुल, हमने अगर जिससे वादा करके जो हमने अपने मैनिफेस्टो में जो समाज और जनता से वादे करे हैं उसको पूरा करके ही आगे आए हैं हम।
वाह, खाली पदों पर बजट खर्च हो रहा है और बेरोजगार युवा सड़क पर हैं और आप कह रहे हैं कि हम नौकरी दे रहे हैं।